वैश्वीक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रतेग भारतवासी का सजग रहना, सतक रहना बहुत आवशक है साथियों, आपसे मैंने जब भी, जो भी मांगा है, मुझे कभी भी देश वाश्यों ने निराश नहीं किया है ये आपके आशिरवात की ताकत है, कि हम सम्मेल करके अपने नरधारित लक्षों की दरफ आगे बढ़ रहे हैं, प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश वाश्यों से, एक सो तीस करोर देश वाश्यों से, आप सबसे कुछ मांगने आया मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ता चाहिए, आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे पैरे देश वाश्यों, अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चीत उपाएं नहीं सुझा सका है, और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी के चिन्ता बढ़ने बहुत स्वाभावी खर है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है इन देशों में सुरुवाती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संक्रमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बड़ी है भारत सरकार इस ठीकी पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रेक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए हैं हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनोंने आवशक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा आइसोलेट करके स्थिती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे एट सो तीस करोड की आबादी वाले देश के सावने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैत्ने शिन देश है और हम जैसे देश पर कॉरोना का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं तो भारत पर इसका कोई प्रभाव नहीं पड़ेगा यह मानना गलत है और इसलिए इस वैश्विक महामारी का मुकाबला करने के लिए दो प्रमुख बातों की आवश्विक्ता है पहला संकल्प और दूसरा संयंप संकल्प और संयंप आज एक सो तीस गरोड देश वाश्यों को अपना संकल्प और द्रट करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरी के नाते अपने करतव्य का पानन करेंगे कि अपने करेंगे